हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे ECHS scheme के बारे में। देखिए, जैसा आप सभी को पता है कि अभी तक fixedmedicalallowance एक हज़ार रुपये प्रति माह जो है दिया जा रहा है, जिसको एक हज़ार से बढ़ाकर तीन हज़ार रुपये करने की मांग की जा रही है। और हालांकि इसके ऊपर रिकमेंडेशंस भी आ रखी हैं, लेकिन सरकार ने इसको अभी तक लागू नहीं किया है। देखिए, सरकार ने लोकसभा में एक जवाब दिया है echscard को लेकर कि 1 अप्रैल 2003 से ECH scheme जो है उसको अनिवार्य कर दिया गया है या उसको अनिवार्य बना रखा है। तो क्या है वो पूरी की पूरी बातें जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं, देखिए अनस्टार्ड क्वेश्चन है 3996, जिसका जवाब 24 मार्च 2023 को मिनिस्ट्री ऑफ defence की तरफ से दिया गया। सवाल पूछा था ये Shri M V V Satyanarayana ji ने एंड श्रीमती चिंता अनुराधा जी ने। उन्होंने पूछा था, will the minister of defence be please to state, number एक, the salient feature of ECHS, ECH की प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या हैं, the number of beneficiaries who availed services through ECHS during the last 3 year, पिछले 3 सालों में कितने नंबर्स ऐसे हैं जिन्होंने यानी ECH scheme के तहत फ़ायदा लिया है, the amount incurred by the department of ex serviceman welfare under the scheme, इस स्कीम के तहत DESW ने कितना अमाउंट जो है खर्च किया है, and the details of hospitals empanelled under ECHS across the country, state, UT wise and district wise including Andhra Pradesh. तो देखिए, उन्होंने ये सारे सवाल पूछे थे यहाँ पर। तो देखिए, इनका जवाब दिया गया था minister of state in the ministry of defence, यानी रक्षा राज्य मंत्री श्री अजय भट्ट द्वारा इसका जवाब दिया गया। उन्होंने जवाब देखिए क्या दिया, the ex serviceman contributory health scheme यानी ECHS जो 1 अप्रैल 2003 में लागू हुई थी, to provide quality medical care to the ex serviceman, ex serviceman को क्वालिटी मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड कराने के लिए और उनके डिपेंडेंट्स को। It has 30 regional centres, देखिए इसके 30 रीजनल सेंटर्स हैं और 433 इसके पॉलीक्लिनिक्स हैं across pan India, including 6 in Nepal and 3158 empanelled medical facilities with a total beneficiary base of approximately 55 lakhs. It is structured on the lines of central government health scheme, जैसे CGHS है इसी आधार पर एक्स सर्विसमैन के लिए ECHS बनाया गया है। To provide cashless and Capless medical treatment cover at CGHS rates. यानी देखिए कॉन्ट्रीब्यूटरी या सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम जैसे है तो सेम उसी आधार पर इसको बनाया गया है ताकि कैशलेस ट्रांजैक्शन हो और कोई भी कैप ना हो कि भाई आपको दो हज़ार पाँच हज़ार रुपये केवल लगेंगे, उससे बाद में आपको खुद देना होगा। तो ये देखिए कैशलेस भी है और कैपलेस भी, यानी इस पर कोई भी पाबंदी नहीं है कितने अगर आपको दस हज़ार रुपये का इलाज लगता है तो दस का लगे, पचास का लगता है तो पचास का लगे, यानी इस हिसाब से ये बेनिफिशियरी इसको बनाया गया है। The scheme entitles to all serviceman drawing pensions from controller of defence accounts यानी सीडीए के through, including those in receipt of disability pension, family pension and their dependents to be eligible for membership. देखिए जो भी अपने सीडीए के थ्रू पेंशन्स ड्रॉ कर रहे हैं, चाहे वो फैमिली पेंशन हो, डिसेबिलिटी पेंशन हो या नॉर्मल पेंशन हो, तो उनके लिए या उनके डिपेंडेंट्स के लिए ये अनिवार्य कह सकते हैं कि एलिजिबल है, वो इसके लिए पात्र हैं। Membership has been made compulsory for all pensioners with effect from 1 अप्रैल 2003। देखिए 1 अप्रैल 2003 से सभी मेंबर्स के लिए या कहते हैं सभी पेंशनर्स के लिए इसकी मेंबरशिप को अनिवार्य बना दिया गया है। And is optional for earlier retiree. हालांकि जो इससे पहले के रिटायरीज हैं उनके लिए इसको आप कह सकते हैं कि ये कंपलसरी नहीं है, उनको वो ऑप्शन रखा गया है, यानी वॉलंटरी बेसिस पे आप चाहें तो इधर आ सकते हैं, आप चाहें तो एफएमए का ऑप्शन जो है चूज कर सकते हैं। Over the years the ECHS membership has been extended to pensioners of territorial army, DSC, ICG, Indian coast guard, military nursing services यानी MNS, SFF, special frontier force, आप देख सकते हैं NDG, NCC officers, eligible army postal services जो एपीएस होते हैं, world war two, Assam rifles या short service commission officers, emergency commission officers, ECOs and premature retirees, इन सब के लिए इसको यानी कह सकते हैं कि लागू किया गया है। The amount of contribution has become an ECHS member varies from, देखिए हालांकि इसकी मेंबरशिप जो है उसका प्राइस जो है तीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपये तक वेरी करता है, जो जवान से लेके ऑफिसर तक का है। देखिए द एक्स सर्विसमैन जो एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से पहले रिटायर्ड है, वार विडोज़ हैं, वार डिसेबल्ड है, including those disabled in internal security duties, अगर वो नॉर्मल सिक्योरिटी ड्यूटी में भी उनको कोई प्रॉब्लम हुई है, डिसेबिलिटी मिली है, तो उनको एग्जेम्पशन किया गया है for payment of ECHS contribution, यानी उनसे ये जो अमाउंट है, सदस्यता राशि है, मेंबरशिप अमाउंट है, वो नहीं लिया जाता है, उनको इससे आउट रखा गया है। देखिए दूसरा क्वेश्चन जैसे ये था कि 2020 में कितने बेनिफिशरीज है, 2021 में कितने, 2022 में कितने, यहाँ पर डाटा दिया गया है। उसके बाद आप देखेंगे कितना खर्चा हुआ है 2020-21 में 4,580 करोड़ के आसपास, 2021-22 में 4,864, 2022-23 में आप देख सकते हैं चार हज़ार आठ सौ सत्तानवे रुपये यहाँ पर खर्च किया गया है। देखिए जैसा आप सभी को जानते हैं, मैं आपके सामने एक 12 अप्रैल 2019 का लेटर लेके आया हूँ।
इस लेटर में आप देख सकते हैं कि one time contribution of ECHS membership. देखिए ECHS card के लिए जो अब अनिवार्य कर दिया गया है, आपकी वन टाइम मेंबरशिप फीस है वो कितनी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ए बी सी तीन कॉलम्स यहाँ पर दिए गए हैं। रिक्रूट टू हवलदार्स यानी अप टू हवलदार्स जो है आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, जो भी तीनों के इक्विवेलेंट रैंक्स हैं उनके लिए देखिए वन टाइम कंट्रीब्यूशन जो है ये थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है। नायब सूबेदार से लेके आप जानते हैं कि जितने भी सूबेदार मेजर, acp, macp, नायब सूबेदार, ऑनररी लेफ्टिनेंट, ऑनररी कैप्टन, इन सब के लिए देखिए ये सिक्सटी सेवन थाउजेंड है। वहीं जितने भी ऑफिसर्स हैं उन सब ऑफिसर्स के लिए one lakh twenty thousand rupees है। तो देखिए यहाँ पर उनका कुछ जो पॉइंट है वार्ड एंटाइटलमेंट, अगर आप वार्ड में भर्ती होते हैं तो देखिए उनको जनरल वार्ड मिलेगा जो भी अप टू हवलदार हैं। जो जे सी ओज या एस सी ओज हैं उनके लिए सेमी प्राइवेट वार्ड है। लेकिन अगर कोई भी ऑफिसर है तो उनके लिए देखिए प्राइवेट वार्ड यहाँ पर मुहैया कराया जाएगा। तो ये यहाँ पर कंडीशंस थी कि इस इस के तहत आपको यहाँ पर ये बेनिफिट दिए जाएंगे, आपकी जो आपने कंट्रीब्यूशन दिया गया उस आधार पर ये वार्ड का एंटाइटलमेंट किया गया है। बट वर्तमान में भी ये है कि जो 2003 के बाद वाले पेंशनर्स हैं, अगर कोई एफ एम ए ड्रॉ कर रहा है तो देखिए उनको एफ एम ए अब नहीं मिलेगा। हालांकि चांसेस कम है कि कोई 2003 के बाद वाला एफ एम ए ले रहा हो, क्योंकि ये जो है कंट्रीब्यूशन जो स्कीम है उसको अनिवार्य बना दिया गया था और जब आप रिटायरमेंट जाते हैं उसी टाइम पे ये पैसा जो है काट के आपको ECHS card जो है इशू कर दिया जाता है। लेकिन फिर भी अगर किसी को मिल रहा है एफ एम ए तो देखिए उनको नहीं मिलेगा। उससे पहले जो ड्रॉ कर रहे हैं देखिए उनको वन थाउजेंड रुपीज़ मिलता रहेगा, उसका इसमें किसी भी तरह का कोई यहाँ कह सकते हैं कि रेस्ट्रिक्शंस नहीं दिखाई दी है इस क्वेश्चन के जवाब में। ये थी पूरी जानकारी आपको ECHS card और fixedmedicalallowance को लेकर। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।